एमाजोन ग्रेक इंकन फेस्टिवल सेल में 15,000 रूपिस के अंदर आने वाला है मेरे पास एक ऐसा फोन है जिसमें आप नाइंग की एपिस में वीजे में गेम खेल साकते हो और यह पर ओले गिस्पेर रहने वाला है और यह पर कैमरा भी काफी अच्छा रहने वाला है जिसका इस स्पून को लोंग टाइम तक यूच करो मुझे पते है इस स्पून में क्या अच्छा ही है क्या बूरा ही है अगर अपने लेना चाहतो वीडियो को लाश्ट कर देख हां सबसे फहली लूप के बारे में बात करने वालू लूप मेरे को काफी अच्छा लगा अब्यसली एक उनिक टाइफ की लूप फ्रोभाइट किया है रियल में हम लोग को हमेशा एक न्यूट टाइफ की लूप फ्रोभाइट करते है जो डूएल कलर टोन के साथ आने वाले ब्लाक एंट योलो का मिक्सिंग कलर के साथ आने वाले बैक सग में डूएल क्यामरा का सेक अप एल नहीं देखा देता जो मुझे काफी अच्छा लग रहा था और एफून आने वाला है फुल फ्यू डिस्प्ले के साथ क्योंकि यह पर में 500 सल्पी कैमरा मेल जाएगा तो देखा जाए तो यहां पर लूग में आफी तक मेरे को पॉब्लेम नहीं लगा हां बात करते डिस्प् वाला है और यूटूब का वीडियो आप यहां पर 4K HDR करके देख सकते हो और जो क्वाइटी फ्रोभाइट के वाई काफी बड़ी है ऐसा फॉंची कला नेचरल कालार फ्रोभाइट किया था वीडियो मेरे को काफी अच्छा लग रहा था और यह वाइंट के खास जो हाया बहुत स्मूद है बाई मैं जब यूच कहा था जो एक्स्पेंस मेरे को लग रहा था काफी प्रिंद्याम सा और इस पुन का आउट्गर ब्राइगनेस भी काफी अच्छा रहने वाला है फोन को मैं आउट्गर में भी अच्छी तरीके से यूच कर पाया था और इंगिस प से गया मीड़ेट के गाइमों से की 7300 एनारजी चिपसे गया जो की 4 एनेम का चिपसे गया और इसका जो आन्तुतु स्कोर आया था 6 लाग 7 की 7 के प्लास और मेरे पास है एक जीवी रहम के साथ 128 विक्टोरेश एल्पी गिके 4 एक्स रहने वाला है उफस 3.1 पर साथ आने व 90 FPS में प्लेट किया था उसी कैमरे को लाग फ्रेम्टाप कुछ भी नहीं देखाई दिया था जो गेमिंग परफॉंस में कहने वालो काफी अच्छा रहने वाले इस पॉन में और हाँ बात करते हैं इसका क्यामरे के बारे में कैमरा इस पॉन में कैसा रहने वाले है यहाप बैक सक्ण में डूएल कैमरा 50 Mpx का में सेंसर और एक येप सेंसर रहने वाले है 2 Mpx का celfी में में जाएगा 16 Mpx का celfी कैमरा बैक सक्ट में आप ओर के में वीड्यो को रेकॉर्ट कर सक'S चलो मैं आप लोगे कूछ da pag करी में पॉछ पीक्चर कॉड की देखा दे तो मेरे को काफी अच्छा लग रहा है हाँ बात करते हैं यहां पर तो है 5000 में इस्पून का गेंटेस किया था और जो मेरा टाइम लग रहा था वाई से ज़्यादा बैकर बेकप काफी अच्छा रहने वाले नौर्माली अगर अपने यूच करेंगो तो एक दिन से ज़्यादा ट चार्ज करने के लिए जो मेरा टाइम लगा है जो 45 वाट चार्जर से वान आवर्स 14 मिनिक का इंदर मैं इस्पून को जीरो से हांटेट परसेंट चार्ज किया था तो बैकर बेक आप एंग चार्जिंग का टाइम मेरे को ठिक्टा की लग रहा था एंग पर डूएल माइक रहने वाला है 3.5 mm headphone jack भी मिल जाएगा इस पॉन एजगी कर को लगा साकतो एफ़न आउट आउट आप बॉक्स लांच हुए एंटर 14 के साथ और रियल्मी का लेके लेकिन कुछ प्रिंस्ट्रियल एप रहने वाला है जिसको आपको यहां पर आकर अनिस्ट्रोल करना पड़ है और यह पर बैकर भी पारफुल प्रोवाइड गया है मैंने सबसें देखा जाए तो 15,000 इसमें काफी अच्छा डील होने वाले ऐसे भी आपको क्या लागता है वह आप मूंसे कमंड में बिता सकते हैं उमीद कर तो अच्छ वीडियो आपको पसंत आया होगा और अगर आ इतना ही मिलते अगला निव वीडियो के साथ तब ते के लिए वाई वाई टेक्ट